मित्रों, इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपीपीसीएस 2019 के लिए जो ये टेस्ट सीरीज हमारी चल रही है उसके प्रश्नों की व्याख्या होगी। इसमें इसमें कुल 20 से 25 प्रश्न होंगे और ये वीडियो थोड़ी लंबी होगी तो इसको धैर्य से देखिएगा आप लोग। और नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अभियान सिविल सर्विसेज में। और जिन लोगों को भी हमारा पेड ग्रुप प्रोग्राम ज्वाइन करना है वो दिवाली के बाद तक ऑफर ये हमारा रहेगा, दस तारीख तक ऑफर रहेगा, जो 50% ऑफर चल रहा है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा लिंक दिया हुआ है प्री कम मेंस का, और प्री का केवल टेस्ट सीरीज और केवल कंटेंट जो है वो सात नवंबर से शुरू होंगे वो सारे कार्यक्रम, तो उनको आप ज्वाइन कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों। पहला है, इसमें इक्कीसवां प्रश्न आप देखेंगे है, निम्नलिखित को क्रम में कीजिए। तो यहाँ पे दिया हुआ है कुछ अधिनियम एक्ट और दिए गए हैं, इनको इनका क्रम क्या है। पहला है भारत सरकार अधिनियम, दूसरा है इंडियन काउंसिल एक्ट, और तीसरा है चार्टर्ड एक्ट, और चौथा है पिट्स इंडिया एक्ट। तो चार्टर्ड क्या होता है, एक्ट क्या होता है, काउंसिल इंडियन काउंसिल एक्ट क्या है और अधिनियम क्या है, इसकी डिटेल व्याख्या आप पॉलिटी के क्लास में देखेंगे। लेकिन यहां पर आप क्रम के अनुसार देखेंगे तो पिट्स इंडिया एक्ट जो है वो आपको याद होना चाहिए सत्रह सौ चौरासी है। उसके बाद आप देखेंगे चार्टर्ड एक्ट दो थे, अठारह सौ तेरह और अठारह सौ तैंतीस और अठारह सौ बासठ भी था शायद, तो ये है। और इंडियन काउंसिल एक्ट जो है आप देखेंगे वो अठारह सौ बानवे है, और भारत सरकार अधिनियम जो है उन्नीस सौ पैंतीस है या नौ या मान सकते हैं। तो इसका एक क्रम है, तो सबसे पहले आ जाएगा थ्री, फिर उसके बाद सॉरी सबसे पहले आ जाएगा फोर, उसके बाद थ्री, फिर टू और फिर लास्ट में वन। तो ऑप्शन हो जाएगा इसका बी। आइए इसको डिटेल में देखते हैं दोस्तों। जो इंडियन काउंसिल एक्ट है उसके बारे में इस पे हम बात करेंगे कि ये कौन-कौन से एक्ट क्या होते हैं, अधिनियम क्या होते हैं, इनको तो आप देख लेंगे अलग से, लेकिन इनका जो है साल आप देखेंगे तो पिट्स इंडिया एक्ट जो है सत्रह सौ चौरासी, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था, और चार्टर्ड एक्ट जो है अठारह सौ तेरह तैंतीस कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन इनका एक क्रम है। और इससे पहले आप देखेंगे तो रेगुलेटिंग एक्ट है सत्रह सौ तिहत्तर और इंडियन काउंसिल एक्ट जो है अठारह सौ बानवे और भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। तो इसका एक क्रम है, इसको आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न हम देखेंगे, दास प्रथा को किस एक्ट के तहत गैर कानूनी बनाया गया था? तो यह प्रश्न कई बार कई तरीके से पूछा जा चुका है। तो आप देखेंगे कि दास प्रथा जो है तैंतालीस में समाप्त हुई थी, लेकिन किस एक्ट के तहत इसको गैर कानूनी बनाया गया था उसके बारे में आपको यहां पे बताना है। पहला ऑप्शन है पिट्स इंडिया एक्ट जो है वो सत्रह सौ चौरासी, चार्टर्ड एक्ट है जो अठारह सौ तेरह, चार्टर्ड एक्ट जो है अठारह सौ तैंतीस और रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर। तो आप देखेंगे तैंतालीस में इसको पूरी तरीके से बैन कर दिया गया था, लेकिन एक्ट जो है वो चार्टर्ड एक्ट जो होगा ये सही होगा, उत्तर हो जाएगा इसका सी। तो आइए इसको डिटेल में देखते हैं दोस्तों।
दास प्रथा को गैर कानूनी जो है 1833 के चार्टर्ड एक्ट के द्वारा बनाया गया था, किया गया था और 1843 में इस पर पूर्ण रोक लगी थी, एबोलिशन ऑफ स्लेवरी। तो जो आपको टर्मिनोलॉजी होंगे, जो टफ टर्मिनोलॉजी होंगे, इंग्लिश मीडियम के लिए ये टेस्ट अलग से नहीं बनेगा। जो टर्म्स होंगे वो मैंने लिख दिए हैं, कोशिश की है कि मैक्सिमम जो टर्म्स हैं वो मैं लिख दूं। तो आइए अगला प्रश्न देखते हैं। संविधान सभा के बारे में कुछ बातें करनी है, आप देख लेंगे। संविधान सभा के बारे में सही नहीं है, तो संविधान सभा से एक प्रश्न रहता ही है, तो यहां से कई प्रश्न पूछे जाएंगे। एक नए तरीके, तरीके का प्रश्न आप देखेंगे तो पहला ए आपका है कि महिला सदस्य संख्या जो है 15 थी, देसी रियासतों से जो सदस्य संख्या थी वो 93 थी, अनुसूचित जनजाति से जो वो 33 थी और अनुसूचित जात से 36। तो ऑप्शन हो जाएगा इसका डी, कौन सा सही नहीं है। अनुसूचित जाति से केवल 26 सदस्य थे और महिला सदस्य जो थे वो 15 थे, देसी रियासत जो थे वो सही है, और 33 जो है अनुसूचित जनजाति से थे। उत्तर हो जाएगा आपका डी। तो इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं दोस्तों। संविधान सभा में महिला सदस्य ये सारा दिया गया है, आप देखेंगे अनुसूचित जाति जो की सदस्य संख्या जो थी वो 26 है, नॉट 36, तो ये आपको ध्यान में रखना है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। निम्न में से कौन संविधान सभा में शामिल थी? तो आप देखे होंगे कि 15 महिलाओं की बात अभी हमने की, 15 महिलाओं के नाम आप कोशिश करें कि याद रख लें, नहीं तो कुछ प्रमुख नाम इसमें दिए गए हैं, उनके बारे में हम बात करते हैं। A Hansa Mehta, B Sarojini Naidu, C Sucheta Kripalani और डी फोर है ये अमृता राजकुमारी अमृता कौर। तो ऑप्शन आपका है केवल 1 2 3, केवल 2 3 4, केवल वन एक दो तीन, एक तीन चार और सभी शामिल थी। तो उत्तर हो जाएगा इसका डी, सभी शामिल थी। तो हंसा मेहता, सरोजनी नायडू, सुचेता कृपलानी, राजकुमारी अमृता कौर, विजया लक्ष्मी पंडित और भी जो आप देखेंगे सारे नाम जो है आप याद कर सकते हैं। तो इसमें कुल 15 महिलाएं थीं और आपको याद रखना ये परीक्षा में कभी भी पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, संविधान सभा कॉन्स्टिट्यूशनल जो असेंबली है उसके बारे में कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत, एक ये यह एक कथन है। संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत, ये किसका कथन है? तो केसी वेयर पहला ऑप्शन है, दूसरा ऑस्टिन है, तीसरा महात्मा गांधी और चौथा ग्लैडस्टोन। ऑप्शन हो जाएगा इसका डी ग्लैडस्टोन। तो ये किसका कथन है, इसको डिटेल में देखते हैं। संविधान सभा में शामिल महिलाएं आप देख लेंगे तो ये सारी महिलाएं, इससे पहले वाला प्रश्न है। ऑस्टिन, सॉरी ऑस्टिन ने कहा था, आ, किसने कहा था कि संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत, तो ये ऑस्टिन ने कहा था। कुछ गलतियां पिछले पे वीडियोस में हुई थी, उनको आप करेक्ट कर लीजिएगा।
रणथंभौर को मैंने पिथौरागढ़ को कंफ्यूजन में रणथंभौर समझ लिया था, तो पिथौरागढ़ जो है वो उत्तराखंड में है। और 25वां उच्चतम न्यायालय जो है, कुछ लोगों ने कमेंट भी किया था, उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कुछ जो इफेक्ट मिस हो गए थे, तो 25वां जो उच्चतम न्याय उच्च न्यायालय है वो आंध्रा में है, ना कि तेलंगाना में। तो ये ऑप्शन दो करेक्ट कर लीजिएगा। संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत, ये किसका कथन है? ऑस्टिन का कथन है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। तो इसका उत्तर आप देख लेंगे, ग्लैडस्टोन नहीं होगा, ऑस्टिन होगा। उत्तर हो जाएगा इसका बी, ऑस्टिन। अगला प्रश्न हम देखेंगे, प्रस्तावना में कितने प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई है? तो आपको प्रस्तावना पूरी याद होनी चाहिए। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक राज्य बनाने के लिए, तो ये राज्य की व्यवस्था की गई है। आप देखेंगे सामाजिक आर्थिक न्याय की बात की गई है। आप देखेंगे कि धर्म, विश्वास, उपासना और इस तरीके से पांच जो है बात की गई है स्वतंत्रता की। तो ऑप्शन आपका है तीन, चार, पांच, छह, तो उत्तर हो जाएगा इसका छह। हम पांचों को देख लेते हैं एक क्रम में, जो क्रम आप क्रम भी याद कर लीजिए। 2017 की जो प्रारंभिक परीक्षा थी एसीएफ की, उसमें जो राज्य की संकल्पना है प्रस्तावना में दी गई है उसका क्रम पूछा था। तो यहां जो है क्रम आप याद कर लेंगे, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता की बात की गई है। तो thought, expression, faith, religion and worship की आपकी स्वतंत्रता की बात की गई है। तो पांच स्वतंत्रताएं हैं, इनको आप क्रम में याद कर लेंगे तो यहां से प्रश्न पूछे जाने की संभावना बनी रहती है, पूछा भी जा सकता है। तो आइए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। उद्देशिका को राजनीतिक जन्मपत्री किसने कहा था? तो राजनीतिक जन्मपत्री जो है वो किसने कहा था, इसके बारे में हम बात करेंगे प्रियम्बल को। ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, ऑप्शन बी है अंबेडकर, ऑप्शन सी है एम एन राव राय और डी है के एम मुंशी। तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, के एम मुंशी। के एम मुंशी ने क्या बात की थी? यहां पे आप देखेंगे कि उद्देशिका को राजनीतिक जन्मपत्री किसने कहा था? के एम मुंशी ने कहा था। तो ये प्रश्नों का स्तर जो है थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे हम बढ़ाएंगे। अभी सामान्य प्रश्न दे रहे हैं जिसमें एनालिटिकल प्रश्न जो है आपके बहुत ज्यादा नहीं रहेंगे। तो इन प्रश्नों का की प्रकृति और इनकी जो टफनेस है धीरे धीरे बढ़ाई जाएगी। तो फिर भी कुछ प्रश्न अच्छे बनाए गए हैं, आप देख लीजिए। 28वां नंबर का प्रश्न हम देखेंगे, उद्देशिका में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष एवं अखंडता शब्द कब जोड़े गए? तो आप सभी को पता होगा कि तिहत्तरवां सॉरी बयालीसवां संविधान संशोधन जो है आ, कब हुआ था उसके बारे में आपको जानना है। तो बयालीसवां संविधान संशोधन आपका 1900, आप ऑप्शन में आप देख लेंगे, पहले 1970 दिया है, 1973, 1976 और 1978। तो ये हुआ था बयालीसवां संविधान संशोधन जो है 1900, आप इसका उत्तर देख लेंगे। बयालीसवां संविधान संशोधन जो है 1976 में हुआ था, जिसमें तीन शब्द जोड़े गए थे, सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी, अखंडता। तो ऑप्शन हो जाएगा आपका सी। देखते हैं इसमें कौन सा ऑप्शन है। ऑप्शन हो जाएगा इसमें सी आपका। तो तिहत्तर में, उन्नीस सौ छिहत्तर में आपको जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। अगला प्रश्न हम देखेंगे, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है की बात यहां पर करनी है तो आप देख लेंगे इसमें ऑप्शन आपका सुमेलित नहीं है। पहला ये है संघीय शासन प्रणाली। अब ये संविधान में जो प्रावधान बनाए गए हैं और वो कहां से लिए गए हैं उनकी बात हमें करनी है। तो संघीय शासन प्रणाली कनाडा से, आपात उपबंध अमेरिका से, समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया से, संविधान संशोधन जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो दक्षिण अफ्रीका से। तो आप देखेंगे कि संविधान संशोधन दक्षिण अफ्रीका सही है, समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया भी सही है और संघीय शासन प्रणाली जो है कनाडा भी सही है। उत्तर आपका हो जाएगा बी, अमेरिका से ये नहीं लिया गया है। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि ये कहां से लिया गया है। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि ये संविधान संशोधन की प्रक्रिया है जो वो कहां से ली गई है, किस देश से के संविधान से लिया गया है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। निम्न में से कौन भारतीय संविधान का एकात्मक लक्षण है? तो दो प्रकार के लक्षणों की बात की गई है भारतीय संविधान में, एक संघात्मक और एक एकात्मक। ऑप्शन ए है आपात उपबंध, बी है लिखित संविधान, सी है संविधान की सर्वोच्चता और डी है स्वतंत्र न्यायपालिका। तो आप देखेंगे आपात उपबंध, लिखित संविधान और स्वतंत्र न्यायपालिका जो है ये सारे क्या है, संघात्मक लक्षण है। इसको डिटेल में देख लेते हैं। संघीय प्रणाली जो है फेडरल सिस्टम जो है कनाडा से ली गई, तो पहले का आंसर है। एकात्मक जो है आपात उपबंध है और संघात्मक जो है लिखित संविधान, स्वतंत्र न्यायपालिका और संविधान की सर्वोच्चता है। तो आपको देखेंगे कि इमरजेंसी जो है वो एकात्मक का है, बाकी सभी जो है वो क्या है, तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, इमरजेंसी जो है आपात उपबंध वो क्या है, लिखित संविधान जो है हम सॉरी आपात उपबंध क्या है वो एकात्मक लक्षण है हमारे संविधान का। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों।
निम्न में से कौन भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत लाया गया था? ऑप्शन ए है संघ का प्रावधान किया गया था, दूसरा है प्रांतीय स्वायत्तता की बात की गई है, तीसरा आरबीआई की स्थापना की बात की गई है, तो ये चौथा है डी उपरोक्त सभी। तो ऑप्शन हो जाएगा आपका डी उपरोक्त सभी, क्योंकि 1935 के संविधान को देखेंगे कि सारी बातें जो संघ के बारे में की गई हैं उसमें तीन प्रकार की सूचियां हैं। आप देखेंगे केंद्र सूची है, राज्य सूची और समवर्ती सूची की बात की गई है। प्रांतीय स्वायत्तता है, ये डायआर्की जो है प्रांतों में लाई गई थी, प्रांतों में जो है प्रांतीय स्वायत्तता की बात की गई थी और आरबीआई की स्थापना 1934 में इसी अधिनियम के तहत की गई थी, 1934 एक्ट के तहत 35 में की गई थी। अगला प्रश्न हम देखेंगे, राष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए कितने प्रस्तावक और समर्थक की आवश्यकता होती है? तो यह प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है और अलग अलग पूछा गया है, कितने प्रस्तावक होते हैं, कितने समर्थक होते हैं। ऑप्शन ए है 50-50, ऑप्शन बी है 100-100, ऑप्शन सी है 100-50 और ऑप्शन डी है 100 50 100। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, 50 प्रस्तावक और 50 जो है वो समर्थकों की आवश्यकता पड़ती है राष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए, जो उनके नॉमिनेशन में इनका प्रस्ताव पेश करते हैं। निम्न में से कौन, तैंतीसवां प्रश्न देखेंगे दोस्तों, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? ये कुछ आर्टिकल दिए गए हैं और उनके प्रावधान दिए गए हैं। तो ए है राष्ट्रपति निर्वाचन की रीति, मैनर्स जो होता है, manners to elect to election. B है राष्ट्रपति का निर्वाचन, सी है भारत का एक राष्ट्रपति होगा 52 और संघ की कार्यपालिका शक्ति। तो आप देखेंगे कि राष्ट्रपति का निर्वाचन जो है वो क्या है, आप सभी को एक साथ देख लेते हैं। निर्वाचन की रीत 55, निर्वाचन जो है वो 54 है, तो ये ऑप्शन हो जाएगा आपका बी। भारत एक भारत का एक राष्ट्रपति होगा वो 52 है। संघ की कार्यपालिका से एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ यूनियन वो है राष्ट्रपति में निहित है, वो आपका है 53, और राष्ट्रपति की निर्वाचन की रीति जो है वो 55 है। इसको डिटेल में देख लेते हैं। यहाँ पे भारत का एक राष्ट्रपति होगा, आप देखेंगे 52, आर्टिकल 53 क्या है, संघ की कार्यपालिका शक्ति, एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ यूनियन, और 54 है राष्ट्रपति का निर्वाचन। तो ये निर्वाचन कई बार पूछा जा चुका है और ये राष्ट्रपति से संबंधित जितने भी आर्टिकल हैं काफी महत्वपूर्ण रहते हैं। खास करके आप देखेंगे जो है 1 2 3 1 1 1 और जो है 70, 60, 72, ये सारे महत्वपूर्ण रहते हैं। तो इन आर्टिकल्स को आप जरूर देख लीजिएगा, कहीं ना कहीं हमने शामिल किया है इन प्रश्न, इनको प्रश्नों के माध्यम से। आइए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों।
राष्ट्रपति पर महाभियोग का आधार है। ए कदाचार मिसबिहेवियर, बी अनुपस्थिति एब्सेंट और सी संविधान की अत, का अतिक्रमण और डी उपरोक्त सभी। तो आप लोगों को ये जानना जरूरी है कि केवल एक ही माध्यम है जिसके आधार पर, केवल एक ही आधार है जिस पर राष्ट्रपति पर महाभियोग इंपीचमेंट बोलते हैं इसको, इंपीचमेंट लाया जा सकता है और वो है संविधान की का अतिक्रमण। अतिक्रमण मीन्स वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। केवल एक ही आधार है जिसके आधार पर इंपीचमेंट लाया जा सकता है प्रेसिडेंट पर। अगला प्रश्न देखें दोस्तों, विधेयकों पर अनुमति देने की शक्ति निहित है। विधेयकों पर अनुमति देने की शक्ति निहित है कौन से आर्टिकल में? आर्टिकल 60, आर्टिकल 72 और आर्टिकल 123 और आर्टिकल 111। तो आइए आर्टिकल 60 क्या है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे, 72 क्या है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और आप देखेंगे कि राष्ट्रपति विधेयकों पर अनुमति देने की शक्ति क्या है, आर्टिकल 111 है और इसका उत्तर हो जाएगा बी, आर्टिकल 111। अगला प्रश्न हम देखेंगे, राज्यों की कार्यपालिका शक्ति का उल्लेख किस आर्टिकल में किया गया है? राज्यों की कार्यपालिका शक्ति, तो आप देखेंगे आर्ट ऑप्शन ए है अनुच्छेद एक सौ बावन, बी है अनुच्छेद एक सौ तिरपन, सी है अनुच्छेद 155 और डी है अनुच्छेद एक सौ चौवन। तो आप देखेंगे कि आर्टिकल यहां पे सारे डिटेल में देख लेते हैं ये कौन-कौन से अनुच्छेद हैं। तो राज्यों की कार्यपालिका शक्ति जो होती है वो एक सौ चौवन में है। एक सौ तिरपन में क्या है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, राज्यपाल, सॉरी, राज्यपाल की, राज्यपाल के बारे में है। तो आप हमें बताएंगे कि और जो आर्टिकल इसमें लिखे गए हैं वो किससे संबंधित हैं, तो इसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आर्टिकल 152 क्या है, आर्टिकल 155 क्या है और आर्टिकल 154 क्या है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, राज्यपाल का किसी भी बिल का राष्ट्रपति के लिए आरक्षित रखना किस अनुच्छेद में वर्णित है? ऑप्शन ए है 11199, ऑप्शन बी है 200, ऑप्शन सी है 201, ऑप्शन डी है 202। तो आप सभी को पता होगा कि ऑप्शन बी होगा इसका सही उत्तर। और आप बताएंगे कि 202 क्या है, 202 के बारे में आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। यहां पे आप देखेंगे कि राज, राज्यपाल की किसी विधेयक को राष्ट्रपति के लिए आरक्षित रखना वो किससे संबंधित है, आर्टिकल 200 से संबंधित है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, राष्ट्रपति का अपना त्यागपत्र किसको देता है? राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र रिजिग्नेशन जो है वो किसको देता है या दे सकता है, तो उसके बारे में हमें बताना है। ए है मुख्य न्यायाधीश chief justice of India, B उपराष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट, सी प्रधानमंत्री और डी लोकसभा अध्यक्ष। तो आप इसको करेंगे आर्ट, ये होगा उपराष्ट्रपति यानी कि वाइस प्रेसिडेंट। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, राष्ट्रपति के निर्वाचन में शामिल होते हैं, तो इसमें दिया गया है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन जो मंडल होगा, ये कौन से आर्टिकल में है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि निर्वाचक मंडल की बात कहां पे की गई है, किस आर्टिकल से संबंधित है। काफी कंफ्यूजन होता है यहाँ पे। तो पहला है संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, सभी राज्यों के विधानसभाओं के सदस्य, और तीसरा आप देखेंगे तो इसमें ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो, सी दोनों और डी कोई नहीं। तो ऑप्शन हो जाएगा आपका सी दोनों। और इसमें एक और शामिल होता है, आप उसको भी लिख लेंगे कि जितने भी यूनियन टेरिटरीज हैं उनमें से केवल आप देखेंगे कि दिल्ली और पुदुचेरी के जो निर्वाचित सदस्य हैं वो शामिल होते हैं। तो ये आपका निर्वाचक मंडल पूरा हो जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, उम्मीदवारों के निर्वाचन के लिए उम्मीदवारों की अधिकतम आयु होती है, सॉरी राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए उम्मीदवार की अधिकतम आयु होती है ए 60 वर्ष, बी पैंसठ वर्ष, सी कोई सीमा नहीं और डी 70 वर्ष। तो इसका उत्तर हो जाएगा सी, कोई सीमा नहीं होती है इसकी, कि कोई उम्र की सीमा इसमें नहीं होती है। और ये पूरा जो टेस्ट सीरीज है वो अभी कुछ दिनों के लिए थोड़ा थोड़ा दीपावली में इसमें थोड़ी सी बाधा होगी आपको एक दो टेस्ट में, और 5 तारीख से ये 6 तारीख से जो टेस्ट है उससे 6 7 8 9 लगातार चलता रहेगा। तो जो लोग भी पेड प्रोग्राम ज्वाइन किए हैं उनको कुछ अलग से प्रश्न मैं 2018 के या अन्य पेपर्स में भेजता रहूंगा, जिससे कि वो लोग अपनी थोड़ी मोड़ी पढ़ाई जारी रख सकें। दिवाली और छठ पूजा के बाद है जो ये कार्यक्रम पूरे तरीके अच्छे तरीके से चलाया जाएगा, क्योंकि बहुत सारे सदस्य हैं घर चले गए हैं और कार्यक्रम बहुत अच्छे से हो नहीं पा रहा है। तो पूरे आपको टेस्ट सीरीज पूरी 20 जो है टेस्ट वो मिलेंगे, उसके लिए निश्चिंत रहिए। और जो लोग भी अपना पेड प्रोग्राम हमें हमारा ज्वाइन करना चाहते हैं उसके लिए उनके ये कार्यक्रम है, इसके बारे में आप देख सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और इसकी फीस के बारे में बार बार फोन आ रहा है, तो आप केवल प्री प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, केवल मेंस ज्वाइन कर सकते हैं या दोनों ज्वाइन कर सकते हैं, केवल प्री का टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, केवल मेंस का टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। और भी अधिक जानकारी के लिए मेरा व्हाट्सएप नंबर है double eight zero two nine one three five one seven, ये उस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं eight zero seven six nine four four zero five three इस पे, और इस पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद मित्रों, और नेक्स्ट वीडियो जल्द ही आपको अपलोड कर दी जाएगी। ये पूरा पेपर जो होगा 4 वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए।